Hello everyone, welcome back to the channel Sameena's Little World. तो जी फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में ना हम आपके साथ कुछ ऐसे आइडियाज़ शेयर करने वाले हैं जो कि Non Modular kitchen के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होने वाले हैं। साथ ही हम आज आपके साथ शेयर करेंगे Meesho Shopping Haul, जिसमें कि हमने बहुत ही यूज़फुल प्रोडक्ट्स को बाय किया है जो कि हमें बहुत ही रीज़नेबल रेट में मिले हैं। साथ ही कुछ ऐसे Diy आपके साथ शेयर करने वाले हैं जिनको करके आप अपने Non Modular kitchen को बहुत ही खूबसूरती के साथ डेकोरेट कर सकते हैं, साथ ही साथ ऑर्गेनाइज भी कर सकते हैं। तो जी फ्रेंड्स, वीडियो को बिल्कुल एंड तक देखिएगा क्योंकि सारे ही आइडियाज़ आपको हंड्रेड परसेंट पसंद आएंगे। अच्छा देखिए, होता क्या है ना कि Non Modular kitchen में हर एक चीज़ विजिबल होती है, यानी कि सारे ही सामान सामने से नज़र आता है। तो क्यों ना उसको इस तरीके से अरेंज और डेकोरेट किया जाए कि जब आप किचन में एंटर करें ना तो आपका दिल खुश हो जाए और बाहर से देखने में भी वो बहुत ही ज़्यादा एकदम खूबसूरत सा लगे, ऑर्गेनाइज लगे। तो बस यही कुछ आइडिया आपके साथ शेयर करने वाले हैं, जिसके लिए करते हैं सबसे पहला Diy. तो इस Diy के लिए हमने लिया है यहाँ पर प्रोटीनेक्स का एक खाली बॉक्स, जिसपे कि हम यहाँ पर जैसो अप्लाई कर रहे हैं। जैसो अप्लाई कर देने से इसमें एक स्मूथ फिनिश आ जाता है और जब इसके ऊपर कोई दूसरा पेंट करेंगे तो वो अच्छे से चढ़ जाएगा। साथ में जो आप ये स्पंज डैबर देख रहे हैं ना, ये हमने Diy किया है। कैसे किया है ये वीडियो में आगे आपको पता चल जाएगा। फिलहाल कर लेते हैं इसको अच्छे तरीके से कवर जैसो से। जब ये अच्छे से ड्राई हो गया है उसके बाद यहाँ पर हमने लिया है गोल्डन कलर का एक्रेलिक कलर और उससे हम इसको पेंट कर देंगे। पूरे अच्छे तरीके से इसे कवर कर देंगे। जब ये पूरा अच्छे से पेंट हो जाएगा ना तो इसका जो पीछे के जो मार्क्स हैं वो बिल्कुल भी नज़र नहीं आने वाले हैं। अच्छे से ड्राई हो गया है, देख सकते हैं आप। अब हमने यहाँ पर एक्रेलिक रेड कलर लिया है और उससे हम थोड़ा सा डिज़ाइनिंग कर रहे हैं ऊपर की तरफ से। एक्रेलिक कलर इस तरीके के Diy के लिए बहुत ही सूटेबल रहते हैं। पहली बात यह कि ड्राई बहुत जल्दी हो जाते हैं, दूसरी बात कि इनकी जो ड्यूरेबिलिटी होती है ना वो भी काफ़ी अच्छी होती है। और इस तरीके के Diys को अगर आप लॉन्ग टाइम चलाना चाहते हैं तो इसके ऊपर आप वार्निश ज़रूर कर दें तो ये लॉन्ग टाइम आराम से चल जाते हैं। किसी भी पुरानी चीज़ को रिसाइकल करके अपने घर को डेकोरेट करने से जो खुशी मिलती है ना, ये वही महसूस कर सकते हैं जो इस तरीके के कामों को करना पसंद करते हैं। तो जी यहाँ पर देखते ही देखते हमने रेड कलर से इसका अपर पार्ट पेंट कर दिया है और अब यहाँ पर हमने लिया है three D outliner white colour का, उसे हम इसकी आउटलाइन यहाँ पर बना देंगे। इससे ये एकदम से उभरा उभरा सा डिज़ाइन लगेगा, थ्री डी पैटर्न में ये दिखने लगेगा। अच्छे से जब ये ड्राई हो गया है, अब हमने यहाँ पर ईयरबड ली है, ब्लैक कलर से यहाँ पर डॉट्स बना दे रहे हैं। बस जी सिंपल सा डिज़ाइन लिया है, बट आप देख सकते हैं एक पुराना सा हमारा बॉक्स, एक डब्बा कितना खूबसूरत से बनकर रेडी हो गया है। चलिए जब आपको दिखाते हैं कि इसमें हम रखने क्या वाले हैं। तो ये हमने की है शॉपिंग मीशो से और यहाँ पे हमने ये स्पैचुलाज मंगाए थे मीशो से। तो ये फाइव का सेट आया है और इनकी क्वालिटी और इनका कलर कॉम्बिनेशन भी आप देख सकते हैं कितना खूबसूरत है। इससे पहले भी हमने ये स्पैचुलाज ऑर्डर करे थे, दो बार हम रिटर्न कर चुके हैं, then third time में हमने इनको मंगाया है और अब हम इनसे सेटिस्फाई हैं because ये देखने में भी खूबसूरत हैं, ड्यूरेबल भी हैं और जो इनकी लंबाई वगैरह है ना स्पैचुलाज की वो भी बिल्कुल परफेक्ट है। तो इन्हीं स्पैचुलाज को हम इस वाले अपने Diy box में रखने वाले हैं। देख सकते हैं इसको इसमें रख देने से कितने खूबसूरत लग रहे हैं। अगर इन स्पैचुलाज को ऐसे ही रखा जाता ना कहीं पे तो वो देखने में बिल्कुल भी अच्छे नहीं लगते, बट इस Diy box के अंदर जब रखेंगे ना तो Non Modular kitchen में ये रखा हुआ बेइंतहा खूबसूरत लगने वाला है। कैसा लगा आपको ज़रूर बताइएगा। चलिए जी अब बात करते हैं कुछ इस तरीके के पॉलीथीन बैग्स की, जिनको कि अक्सर हम लोग घरों में एक बड़े से कैरी बैग में डालते हैं, नॉट लगाते हैं और ऐसे कील पे हैंग कर देते हैं। बट ये देखने में बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगता। जो भी आपका डेकोर है ना किचन का, वो बिल्कुल बेकार लगने लगता है। तो इनको रखने के लिए किस तरीके का ऑर्गेनाइजर हम लोग बना सकते हैं, चलिए वो बताते हैं। तो यहाँ पर हमारे पास ये पीवीसी का एक बड़ा सा पाइप था, टुकड़ा ही पड़ा हुआ था ये, तो उसी को हमने ले लिया है। उसके बाद हमने एक मेडिसिन का ढक्कन लिया है और उससे एक राउंड शेप ड्रॉ कर दिया है। अब पुरानी नाइफ़ को हमने गैस पे गर्म किया है और उससे हम इसको यहाँ से कट कर देंगे। बार बार नाइफ़ को गर्म कर करके इसको कट कर लेना है, एक साथ तो ये कट नहीं होता है। उसके बाद जब ये कट हो गया है, फिर हमने सैंड पेपर लिया है और उससे इसको रब कर देंगे इसके एजेस को, ताकि ये बिल्कुल हाथों में ना चुभे। जब ये अच्छे से स्मूथ फिनिश में आ गया है, अब यहाँ पर हमने लिया है एक कार्डबोर्ड का पीस और ऊपर वाले पार्ट के हिसाब से इसको हमने कट कर लिया है। एमसील ले लिया है, ये किसी भी हार्डवेयर शॉप पे मिल जाता है। ये एमसील का ये जो है ना लिक्विड एडेसिव है जो आप ले सकते हैं, सीलेंट है ये। तो इसको लगा देना है और उसके बाद जो है ना कार्डबोर्ड का पीस इसको इस पर रख देना है, प्रेस करना है, कुछ भारी चीज़ को एक से दो घंटे के लिए रख के इस पर छोड़ देना है। उसके बाद ये ड्राई हो जाएगा, देख सकते हैं एकदम मजबूत हो गया है, नीचे से ये बिल्कुल फिक्स हो चुका है। अब जो ये हमने गोल वाला राउंड कट किया हुआ है ना, इसके एजेस को अच्छे से स्मूथ फिनिश देने के लिए पेपर टेप को लिया है और इसके छोटे छोटे से पार्ट्स को कट करके इसके एजेस पे इस तरीके से हमें लगा देना है पूरी तरीके से, ताकि इसके एजेस जो है ना बिल्कुल स्मूथ फिनिश में आ जाएँ। अब जी यहाँ पर हमने ले लिया है गिफ्ट रैप पेपर और उसको हम इसके ऊपर रैप करेंगे। फेविकोल लगा दिया है एक साइड में और इस गिफ्ट रैप पेपर को इसके ऊपर इस तरह से हमने रैप अप कर दिया है। आप इसकी जगह पे वॉलपेपर अगर आपके पास पड़ा हो तो उसको भी यूज़ कर सकते हैं। नीचे हमने थोड़ा थोड़ा सा पेपर इस तरीके से कट कर दिया, थोड़ी थोड़ी दूरी पे फेविकोल लगाते जा रहे हैं और जो ये स्ट्रिप्स कट हुई है ना, इनको अंदर की तरफ हम फोल्ड करते जा रहे हैं। तो ये बैक साइड जो है वो हमारी कवर हो चुकी है। सेम इसी मेथड से अपर पार्ट जो है ना उसमें भी कट लगा देने हैं, फेविकोल अप्लाई करना है, देन इसको अंदर की तरफ मोड़ देना है और जो ऊपर के एजेस है ना वो भी इससे कवर हो जाएंगे कुछ इस तरह से। देख सकते हैं ये पूरा कवर हो चुका है, स्मूथ हो चुका है। अब जो हमने सर्कल कट किया था ना, वहाँ पर हमें सीजर से छोटा सा एक होल करके इस तरह से कट लगा लेना है और चारों तरफ जब कट लग जाएगा फिर यहाँ पे हमें लगाना है फेविकोल, देन इसको भी अंदर की तरफ हल्के हल्के से मोड़ देना है। इससे क्या होगा तो जो राउंड वाला सर्कल वाला पार्ट है ना उसको भी हमें कवर कर देना, उसके एजेस को कवर कर लेना है। अब इसको कर लेते हैं थोड़ा सा डेकोरेट। तो डेकोरेशन के लिए यहाँ पर हमने सैटिन का रिबन लिया है और इसके चारों तरफ उसको इस तरह से लपेट दिया है। अब इसके ऊपर हम लगा देंगे एक छोटी सी बो जो कि हमने सैटिन रिबन से ही बनाई है और इस पर लगा देंगे एक डेकोरेटिव बटन। तो जी ये वाला जो Diy ऑर्गेनाइज़र है ना ये भी हमारा बनकर रेडी हो गया। अब हम इसे टू इन वन तरीके से यूज़ कर सकते हैं। कैसे, चलिए बताते हैं। तो चलिए यहाँ पर इसको रख देते हैं और इसके अंदर डाल देंगे हमारे जितने भी कैरी बैग्स होते हैं ना, छोटे छोटे से आते हैं सब्ज़ी वगैरह में, वो अक्सर हम लोग रख लेते हैं रीयूज़ करने के लिए, तो उनको हम इसमें भर देंगे वन बाय वन इस तरीके से।
और नीचे से देखिए कुछ इस तरह से ये निकाल सकते हैं हम लोग आसानी से। अब ये जो Diy ऑर्गेनाइज़र हमने बनाया ना, देखने में इतना खूबसूरत है कि आप इसको एज ए वास यूज़ कर सकते हैं। तो वास में लगाने के लिए चाहिए है हमें एक प्लांट, तो ये हमने मीशो से ही बाय किया है। देख सकते हैं इसमें ये स्टिक्स आई हैं और इसके साथ आई हैं यहाँ पर ये बड़ी बड़ी सी लीव्स। इन लीव्स को इसके अंदर अटैच कर देना है और यहाँ पर ये खूबसूरत सा हमारा एक ग्रीन प्लांट बनकर रेडी हो जाएगा। ये वाला प्रोडक्ट भी हमें काफ़ी पसंद आया है क्योंकि जब लीव्स को हमने इसमें लगा दिया ना तो बहुत ही खूबसूरत लग रहा था ये वाला प्लांट। तो देख सकते हैं इस तरह से हमने सारी लीव्स को इसमें अटैच कर दिया है। अब क्या करना है, जो हमने अपना एक वास बनाया है ना जिसमें कि हमने अपने पॉलीथीन्स को भी रखा है, उसमें भी आप इस तरीके के किसी भी आप फ्लावर को लगा सकते हैं। बट क्या होता है ना कि इसकी डंडी इतनी लंबी होती है, देखिए अभी हम लगा रहे हैं ना तो ये मूव कर रहा है, इधर उधर हिल रहा है। तो इसके लिए आपके साथ शेयर करते हैं एक हैक कि अगर आपके जो वास का मुँह है ना वो बड़ा सा है तो क्या करें, आप अपने फ्लावर बंच की जो डंडियाँ है ना उनको इस तरीके से पीछे की तरफ को आप उनको मोड़ दें। वायर होता है इसमें, आसानी से पीछे की तरफ मुड़ जाती हैं, देख सकते हैं ऐसे। अब इनको थोड़ा सा प्रेस करना है और इसके बाद जब आप अपने किसी भी बड़े मुँह के वास में इसको लगाएंगे ना तो परफेक्टली ये इस तरह से फिट हो जाएगा, है ना। बढ़िया सा हैक ज़रूर ट्राई करिएगा। अच्छा, अब ये हो गया हमारा टू इन वन ऑर्गेनाइज़र। इस तरह से इसमें आप पन्नियाँ वगैरह भी अपने स्टोर करके रख सकते हैं, जो भी आपके पॉलीथीन बैग्स हैं, और आप इसको as a flower vase use कर सकते हैं, जो कि Non Modular kitchen के लिए बेस्ट ऑप्शन है। क्योंकि इसको जब आप अपने किचन में रखेंगे ना तो ये आपके किचन को डेकोरेट भी करेगा, साथ ही साथ ऑर्गेनाइज भी रखेगा। देख सकते हैं आप इसको अपने लिविंग रूम एरिया में भी रख सकते हैं और यहाँ पर भी रखा हुआ ये बिल्कुल भी बुरा नहीं लग रहा है। कैसा लगा ये Diy COMMENT बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। चलिए जी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट Diy की तरफ। तो नेक्स्ट Diy के लिए यहाँ पर हमारी छोटी छोटी सी कांच की बर्नी है वो ली है। साथ ही हमने कपड़े के इस तरीके के सर्कल्स को कट कर लिया है और अब ग्लू गन की हेल्प से ये जो हमने कपड़े के सर्कल कट करे हैं ना इसके ऊपर इस तरह से पेस्ट कर देंगे। अच्छे से प्रेस कर देना है, दबा देना है ताकि इसमें फिक्स हो जाए। अब जो साइड्स है ना, ढक्कन की साइड्स में सिर्फ ग्लू लगाना है और कपड़े को नीचे की तरफ इस तरह से कर देना है ताकि ये साइड से भी इसमें अच्छे से अटैच हो जाए। थोड़ा सा प्रेस करेंगे और उसके बाद जो ऊपर वाला पार्ट है ना वहाँ पर भी हमने ग्लू लगाया है। देन यहाँ पर हमारे पास एक लेस रखी थी, वो इसके चारों तरफ हम लपेट दे रहे हैं कुछ इस तरह से। इससे क्या होगा ना कि इन ढक्कनों को एकदम से एक नया लुक मिल जाएगा, पुरानी बर्नियों को भी नया लुक मिल जाएगा। और जब ये किचन में ऑर्गेनाइज करके रखेंगे ना तो ये अपने आप में एक डेकोर पीस भी बन जाएंगे और हमारा ऑर्गेनाइज़र तो ये है ही। तो देख सकते हैं इस तरीके से हमने इसके ऊपर लगा दिया है बटन और अब ये हो गया है पूरी तरीके से रेडी। तो इसी तरीके से हमारे जो और बर्नीज थी उन पर भी हमने कपड़ा लगाया है, देन उनको इसी तरीके से रेडी कर लिया है कुछ इस तरह से। बस जी अब इन बर्नीज़ को आप ओपन शेल्फ में रखें या फिर अपने काउंटर टॉप पे रखें, जिस भी जगह पे रखेंगे ये काफ़ी खूबसूरत लगेंगी वहाँ पर रखी हुई। चलिए जी अब आपके साथ शेयर करते हैं स्पंज डैबर बनाने का Diy कि कैसे हम लोग स्पंज डैबर को घर में बना सकते हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं दो हमारे पास फोम के ये इस तरीके के पीसेज हैं। ये जो है राउंड वाला है ना, इसमें हमारे हस्बैंड की वॉच आई थी और ये दूसरा वाला ऐसे ही हमारे पास एक पीस पड़ा हुआ था जिसको कि हमने मेडिसिन के एक ढक्कन है ना उससे इस तरह से राउंड सर्कल बना लिया इसके ऊपर।
और अब बस इसको साइड से पूरा कट करते जाना है और एक सर्कल के शेप में ले आना है। तो दोनों ही एक बड़ा हम बना ले रहे हैं और एक छोटा, इस तरीके का डबल वाला फोम जो होता है ना वो हो, वो आप यूज़ करें। अब क्या करना है, इसमें हमें लगाना है डंडी। तो उसके लिए हमारे पास एक मार्कर था, उसकी नोक टूट गई थी, बस उसको हमने ले लिया है। यहाँ पर हम थोड़ा सा हॉट ग्लू गन यहाँ बीच में डाल देंगे अच्छे तरीके से, और उसके बाद जो हमारा मार्कर वाला पार्ट है ना इसको हम ले लेंगे और इसमें इस तरह से इंसर्ट करेंगे और धीरे से ऊपर की साइड से इसको दबा देंगे। अच्छा, जब आप हॉट ग्लू गन इस Diy के लिए यूज़ करें ना तो अपने उंगलियों का ध्यान रखिएगा, हॉट ग्लू गन उंगली में ना चिपके। वैसे इसको चिपकाने के लिए जो बेस्ट एडहेसिव रहता है वो होता है फेविक्विक, बट वो अभी इस टाइम हमारे पास अवेलेबल नहीं था, इस वजह से हमने ग्लू गन से बना दिया इसको। ग्लू गन से चिपकने में थोड़ा सा टाइम लेता है, होल्ड करके रखना पड़ता है, बट हाँ ये बन जाता है। देख सकते हैं ये हमारा स्पंज डैबर बनकर रेडी हो गया है घर पे, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट। इसी तरीके से ये एक पेन हमारे पास रखा है, इसके निडल हम निकाल देंगे आगे से। उसके बाद सेम मेथड से इसमें भी एक जो हमारे पास स्केच पेन हो या कोई पेन हो ना, उसको इंसर्ट करके इसमें लगा देना है, प्रेस करके रखना है, थोड़ी देर होल्ड करना है और यहाँ पर देख सकते हैं हमारे स्पंज डैबर बनकर रेडी हो गए हैं। चलिए जी, अब कर लेते हैं इनसे एक और Diy. तो यहाँ पर हमारे पास ये जार हैं, कांच की बर्नी है जो कि डी मार्ट से हमने ली थी और I think कि ये हर घर में आपको मिल जाएंगी। तो ये हमारे पास भी हैं, काफ़ी टाइम से हम इनको यूज़ कर रहे हैं, थोड़ी सी पुरानी सी लगने लगी है तो सोचा इनको थोड़ा सा मेकओवर कर देते हैं, जिसके लिए हमने ये नॉब ली है। और ये जो होता है ना, इसमें सेल्फ एडहेसिव लगा हुआ है पीछे, तो इस तरीके से स्टिकर को निकालेंगे तो इसका एडहेसिव निकल आता है और इसको बीच में सेंटर में रख के जस्ट प्रेस कर देना है और देख सकते हैं आप ये ढक्कन पे आसानी से चिपक गया है और हमारे नॉब इसमें फिक्स हो चुकी हैं। तो एक तो ये कोई एक साथ Diy makeover है, आप कर सकते हैं अपनी किसी भी जार और बर्नी को एक नया लुक देने के लिए। बट हाँ, हम यहीं पर रुकने वाले नहीं हैं, हम इनको और एक नया लुक देने वाले हैं, जिसके लिए हम यहाँ पर लगा रहे हैं पेपर टेप इसके अपर साइड में भी और इसके नीचे की साइड में भी, because बीच का जो पार्ट है ना वहाँ पर हम करेंगे थोड़ा सा पेंट, जिससे कि एक नया लुक इनको मिल जाएगा। अब इन बर्नीज को भी पेंट करने से पहले हम जेसो अप्लाई करेंगे और स्पंज डैबर की हेल्प से ही हम इस पर ये जो जेसो है ना इसको अप्लाई कर देंगे कुछ इस तरह से, क्योंकि ये कांच की बर्नी है तो डायरेक्ट अगर पेंट करेंगे ना तो उसमें स्ट्रोक्स नज़र आते हैं ब्रश के, तो उससे अगर बचना चाहते हैं तो पहले आप ज़रूर से जेसो लगाएं। और जेसो अगर आप रेडीमेड नहीं खरीद सकते तो आप घर में बना सकते हैं, थोड़ा सा टेलकम पाउडर ले लें, फेविकोल लें, पानी लें और आपका जेसो रेडी हो जाएगा। तो जी जेसो हमने अप्लाई कर दिया, जब वो ड्राई हो गया उसके बाद यहाँ पर हमने वाइट एक्रेलिक कलर लिया है और उसको इसके ऊपर हम इस तरह से ब्रश की हेल्प से पेंट कर देंगे। अब जो इस बर्नी का ढक्कन है उस पर भी हमने पहले जेसो अप्लाई कर दिया था, अब हम इस पर वाइट एक्रेलिक कलर कर रहे हैं और अब हम इसको थोड़ा सा एक नया लुक देने वाले हैं, जिसके लिए हमने ब्लैक एक्रेलिक कलर लिया है। और जो बर्नी है ना इसमें आपने देखा होगा छोटे छोटे से स्क्वायर्स बने हुए हैं ऑलरेडी, मतलब पैटर्न है वो उसमें ही पहले से ही। तो कुछ हमने पैटर्न ड्रॉ नहीं किया है, जस्ट वो जो स्क्वायर पीसेज है ना उनको हम एक ब्लैक और एक वाइट इस तरीके से पेंट करते जा रहे हैं। जो चेस होता है ना उसकी थीम हमने ली है और उस तरीके से इसको हम पेंट कर देंगे और इसको डेकोरेट कर देंगे। तो देख सकते हैं बस जस्ट बीच बीच में हम ब्लैक कलर से पेंट करते जा रहे हैं और इस बर्नी का लुक ही पूरी तरीके से चेंज होता जा रहा है।
तो जी अगर इस तरीके की बर्नी आप पेंट करते हैं तो उनको भी ड्यूरेबल बनाने के लिए आप उस पर वार्निश ज़रूर अप्लाई कर दें। ये हमारा हो गया है। उसके बाद जो हमारा इसकी बर्नी का ढक्कन है ना, उसको भी हम पेंट कर देंगे ब्लैक कलर से। बीच में जहाँ पे हमने नॉब लगाई थी ना, उसके चारों तरफ एक सर्कल सा आ रहा है, बस वो सर्कल हमने ब्लैक कलर से पेंट कर दिया है। बाकी जो किनारे वाला पार्ट है उसको भी हम ब्लैक कलर से पेंट कर रहे हैं और बीच के पार्ट को हमने वाइट ही छोड़ दिया है। तो ये बर्नी हमारी देखिए इस तरीके से पेंट हो चुकी है, बनने के बाद बड़ी प्यारी लग रही है। दोनों ही बर्नी को हमने इस तरह से रेडी कर दिया है। लास्ट में जो इसका हमने पेपर टेप लगाया था अपर पार्ट में और नीचे, वो हम निकाल रहे हैं। और अब यहाँ पर देख सकते हैं हमारा ये Diy भी हो गया है बिल्कुल कंप्लीट। अब इसमें जो भी सामान आप रखना चाहें रख सकते हैं। फ़िलहाल हम इसमें रख रहे हैं कुछ कुकीज़ जो कि बच्चे डेली यूज़ में खाते रहते हैं। तो इस तरीके की बर्नीज़ को डेकोरेट करने के बाद इनको हम डाइनिंग टेबल पे भी प्लेस करके रख सकते हैं, फ्रिज के ऊपर भी रख सकते हैं या फिर अपने काउंटर टॉप पे भी रख सकते हैं। तो कोई भी चीज़ को जब डेकोरेट कर दें, पेंट कर देना, तो फिर उसको विजिबली रखना बहुत ही अच्छा सा लगता है। और यहाँ पर हमारी सारी कुकीज़ इसके अंदर आ चुकी हैं। जो दूसरी बर्नी है उसके अंदर हम डेट्स रख देते हैं क्योंकि डेट्स बच्चे बहुत पसंद करते हैं एंड I think बारह महीने हमारे घर में डेट्स खाई जाती है जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद भी होती है। तो बस किसी भी ट्रे में इनको रख देना है एंड इसको रखना है अपने किचन में या फिर डाइनिंग रूम में। चलिए Diy ऑलमोस्ट कंप्लीट हो चुके हैं। अब आपको दिखाते हैं अपनी कुछ शॉपिंग, जिससे कि हमने ये वाला प्रोडक्ट बाय किया है मीशो से और ये बहुत ही शानदार प्रोडक्ट हमें लगा है। इसमें इसकी पैकेजिंग आप देख सकते हैं, बहुत ही केयरफुली उन्होंने इसको भेजा है, बिल्कुल भी डैमेज नहीं हुआ ये प्रोडक्ट। और ये है गरम मसाला बॉक्स जिसमें कि वुडन का बना हुआ है ये, और इसमें इस तरीके के नाइन छोटे छोटे से बॉक्सेस आए हैं। एक छोटा सा इसमें स्पून भी आया है और ये जो छोटे छोटे से बॉक्सेस हैं ना डिटैचेबल हैं, यानी कि आप इन्हें अलग से निकाल सकते हैं। तो ये बेस्ट पार्ट है इसका। ये क्यों बेस्ट पार्ट है, क्योंकि जब आपको इसको वॉश करना होगा ना तो ऊपर वाले बॉक्स को धोने की ज़रूरत नहीं है। इनको हमने अच्छे से वॉश कर लिया, छोटे छोटे से जो बॉक्सेस हैं, और इनको ड्राई कर दिया है। और अब हम इसमें अपना सारा सामान जो भी गरम मसाले हैं ना उनको स्टोर करके रख सकते हैं। तो हम इस तरीके के प्लास्टिक बॉक्स में अपने गरम मसालों को रखते थे काफ़ी टाइम से, तो अब सोचा इनको चेंज कर लेते हैं और इनको हम इस वाले बॉक्स में ट्रांसफ़र कर देंगे। ये बॉक्सेस इतने क्यूट और प्यारे से हैं ना कि इसमें सामान रखते ही सामान की वैल्यू बढ़ गई है। आप लोग को कैसा लग रहा है ये प्रोडक्ट हमें ज़रूर बताइएगा। वैसे जो इसके बॉक्सेस की जो क्वांटिटी रखने की है ना सामान, वो थोड़ी सी कम है, यानी कि अगर आप छोटी फैमिली में हैं तो ये बेस्ट है आपके लिए, अदरवाइज़ बड़ी फैमिली में ये जो है ना बॉक्सेस काफ़ी छोटे से रहेंगे। तो हमारी तो छोटी फैमिली है, सारा हमारा जो गर्म मसाले का सामान है ना वो इसके अंदर आ गया है। दो बॉक्सेस बाकी रह गए थे जिसमें कि एक में हम रख देंगे हरी वाली इलायची जो कि चाय में डलती है, और यहाँ पे हम रख देंगे अजवाइन। तो इस तरीके से ये वाला हमारा पूरा बॉक्स भर गया है हमारे गरम मसालों से। इस तरीके से आप देख सकते हैं कितना ही खूबसूरत लग रहा है। और ओपनली इसको अगर हम रखते हैं कहीं पे भी, सिर्फ काउंटर टॉप पे भी रख देते हैं ना, तो ये अपने आप में ही एक पीस ऐसा है ना कि किसी की भी नज़र इसके ऊपर से नहीं हटने वाली है, है ना। कितना खूबसूरत लग रहा है। चलिए जी बढ़ते हैं अपने नेक्स्ट प्रोडक्ट की तरफ, और ये है हमारा tea sugar and coffee containers.
ये हमने बाय किए हैं मीशो से ही और ये देखिए थ्री का सेट आता है ये कुछ इस तरीके से। क्वांटिटी वाइज बात करें तो इसमें वन के जी आ जाता है शुगर वगैरह हर चीज़ और ये बड़े बॉक्सेस ही हमने मंगाए हैं। बिकॉज़ हमारे यहाँ चाय वगैरह ज़्यादा पी जाती है तो बार बार चीनी पत्ती भरना बॉक्सेस में ये हमें थोड़ा सा मुश्किल काम लगता है, इस वजह से हम बड़े ही कंटेनर्स यूज़ करते हैं। और इनकी क्वालिटी वाइज ये काफ़ी अच्छे हैं, जो ऊपर के ढक्कन है वो एयर टाइट है, रबड़ लगी हुई है और इनके कलर कॉम्बिनेशन तो बेस्ट ही है, एकदम से वाइब्रेंट कलर हैं कि किचन में एकदम नई जान सी आ जाएगी इनको रखने से। तो चलिए इन डब्बों में भी अपने चीनी पत्ती और कॉफ़ी को रख लेते हैं और इससे करते हैं अपने काउंटर टॉप को डेकोरेट। तो इनको हमने धो लिया था अच्छे तरीके से, उसके बाद ड्राई कर दिया है। अब इसमें हम अपना सामान रख देंगे जो भी चीनी पत्ती है। तो यहाँ पर ये हमारा पुराना कंटेनर है जिसमें कि हमने अपनी पत्ती स्टोर करके रखी हुई थी, वो हम इसमें डाल देंगे। हमारे जो ये पुराने चीनी पत्ती के डब्बे हैं ना, इनको करीब हम पाँच साल से यूज़ कर रहे हैं, तो अब इनसे दिल भर गया है। हालांकि ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं हुए हैं, बिल्कुल सही कंडीशन में हैं। तो इनमें हम कुछ और चीज़ों को स्टोर कर देंगे क्योंकि ये भी एयर टाइट ही थे हमारे बॉक्सेस चीनी पत्ती के। अब जो हमारा कॉफ़ी का डब्बा है ना, उसके अंदर हम कॉफ़ी खुली नहीं डाल रहे हैं, इस तरीके के हम पैकेट्स यूज़ करते हैं और उसमें हम क्लिप लगा देते हैं। बाकी यहाँ पर हम ग्रीन टी के कुछ पैकेट्स हैं वो भी हम इसी में रख देंगे। तो इस तरीके से हमने अपने तीनों ही कंटेनर्स को भर दिया है सारे सामानों से और इसको हम रखेंगे अपने काउंटर टॉप पे। चलिए जी नेक्स्ट सामान आपको दिखाते हैं जो कि हमने मीशो से ही बाय किया है और ये है एक weight machine for kitchen purpose. Kitchen के लिए हमने ये बाय किया है जो कि बहुत ही अच्छा प्रोडक्ट हमें लगा है। ये भी काफ़ी अच्छी पैकेजिंग में आया है, साथ ही इसके साथ आया है ये केबल वायर और दो बैटरीज आई हैं इसके साथ में और इसको जो है इस तरीके से रैप करके दिया है ये। अब इसको किस तरीके से यूज़ करना है, इसमें सारे बटन्स दिए हुए हैं, आप जो भी इस तरह से मेज़रमेंट लेना चाहते हैं जिस भी तरह से वो ले सकते हैं। लीड लगाने की स्पेस दिया हुआ है, साथ ही बैटरी डालने की स्पेस इसमें दिया हुआ है। तो इसको हम लोग अपने किचन में आसानी से यूज़ कर सकते हैं। कुछ भी चीज़ें ऐसी होती हैं जिनके मेज़रमेंट की ज़रूरत होती है ना, तो ये बहुत ज़्यादा यूज़फुल चीज़ हमें लगी है। देखिए कुछ इस तरीके से इसको रख लेना है आसानी से। आप चाहें तो बैटरी से इसको ऑपरेट करें या फिर इस तरीके से जो केबल वायर है उसे यूज़ करें। इस तरह से लगा देना है इसको और इसकी जो लीड है ना इसमें यहाँ पर ये अटैच हो जाएगी। देन इसको ऑन कर दें। ऑन करते ही यहाँ पे ये ज़ीरो शो करेगा और उसके बाद जैसे कि ये बोल है ना, तो पहले इसका हमने देख लिया कितना आ रहा है, ये फिफ्टी ग्राम आ रहा है। और उसके बाद यहाँ पे हम साबूदाना डालकर आपको दिखा रहे हैं। यहाँ पे हमें जैसे कि हंड्रेड ग्राम साबूदाना लेना है तो यहाँ पर हम इसका वन फिफ्टी ग्राम मेजरमेंट ले लेंगे क्योंकि फिफ्टी ग्राम जो है ना वो बोल का वेट है जो कि निकाल देंगे। तो हंड्रेड ग्राम हमारा यहाँ पे एग्जैक्ट ये हमें मिल जाएगा। ईद के टाइम पे ये बहुत यूज़ आता है, केक की चीज़ों में बहुत यूज़ आता है, यानी बेकिंग के कामों में। और साथ ही हम लोग अगर डाइट को फॉलो कर रहे हैं तो भी हम लोग को इसकी ज़रूरत पड़ती है, तो इसी पर्पज़ से इसको हमने लिया है। लास्ट प्रोडक्ट जो है हमारा वो है ये Kitchen Mat, जो कि एकदम कलरफुल हमने इस बार लिया है। एंटी स्किड है ये और काफ़ी अच्छा है। इसी क्वालिटी का एक और हमने पहले लिया था, वो अभी भी यूज़ कर रहे हैं, इस बार हमने ये वाला ले लिया है। अच्छा जी, इन सारी चीज़ों को किस तरीके से ऑर्गेनाइज़ करना है किचन में, इसके लिए आपको हमारा नेक्स्ट वीडियो देखना होगा जो कि हमारा किचन makeover का वीडियो।
तो उसमें आपको पूरा आइडिया लग जाएगा कि किस तरीके से इन सारी चीज़ों को हम लोग Non Modular kitchen में ऑर्गेनाइज़ करके रख सकते हैं और उसको आसानी से डेकोरेट कर सकते हैं। तो जी फिर मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में। अगर चैनल पर नए हो तो चैनल को SUBSCRIBE कर लीजिएगा, क्योंकि इसका जो नेक्स्ट वीडियो आने वाला है वो भी काफ़ी इन्फॉर्मेटिव वीडियो होने वाला है। अपना ख्याल रखिएगा, अपने घर को डेकोरेट करते रहिए। Till then take care and bye bye.